जैसा कि आप जानते हैं, यहाँ पे जो भी प्रेजेंटेशन होती है, डिबेट्स होती है या जो भी बातें होती है यहाँ पे, इनका उद्देश्य साइंटिफिक टेम्परामेंट को इंकरेज करना है। दोस्तों, जैसा कि अभी जानते हैं, आप सभी जानते हैं कि अभी हाल ही में एक बहुत ज़्यादा मुद्दा उछाला गया है, जिसमें ये प्रचारित किया गया है कि एक आईएएस संस्था चलाने वाले जो प्रोफेसर हैं डॉक्टर कृति VIKAS DIVYAKIRTI, वो उन्होंने कुछ गलत बातें कह दी हैं धार्मिक ग्रंथों पे, ऐसा एक प्रचार, एक विवाद फैलाया जा रहा है। तो उसमें एक चीज़ दिखाया जा रहा है कि वो अपनी एक क्लास में, जो काफ़ी पुरानी वीडियोस हैं और ये सब लोग आप लोग जानते हैं, अब तक तो देख सुन भी चुके होंगे। मैं आप लोगों को एक नया परिप्रेक्ष्य आज दिखाऊंगा जिसमें वो ये कहना चाहते हैं कि, कि देखो मेरी ज़बान ना कट जाए, अब मुझे ऐसी बात अ, बोलने से पहले, लेकिन बोलना पड़ेगा क्योंकि ये चीज़ धार्मिक ग्रंथों में लिखी हुई है। तो वहाँ पे वो बताते हैं कि लिखा हुआ है कि मैंने तुम्हें, सीता को, कि मैंने तुम्हें इसलिए जब रावण को मारकर और तुम्हें मतलब लेने यहाँ पे वापस लेने के लिए थोड़े ही युद्ध किया था, जीता है, बल्कि तुम्हें स्वीकार करने से पहले या उपयोग करने से पहले जो जैसे कुत्ता के घी चाटे जाने पर वो चीज़ बहिष्कृत हो जाती है, वैसे ही तुम मेरे लिए त्याज्य हो, बहिष्कृत हो। इस तरह की बातें जो हैं दिखाई गई है। अब यहाँ पे क्या होता है कि इस बात को लेकर जितने भी जो धार्मिक लोग हैं उनके लिए तो बड़ी नई सी बात हो गई, उसको जो एक क्लिप काटा गया है। जैसा कि आप जानते हैं कि चेरी पिकिंग क्या होती है कि आप एक कोई व्यक्ति अपनी बातें कह रहा हो, उसका एक छोटा सा क्लिप उठाएं और उसका पूरा आगे का पीछे का सेंटेंस वो क्या कहना चाह रहा है, क्या बताना चाह रहा है, उस संदर्भ को हटा के और जहाँ पे आपके मतलब की बात निकल रही हो उसको निकालिए, अपनी तरफ से एक दूसरी व्याख्या करके प्रचार प्रसार कर दीजिए, ताकि ये साबित हो सके कि अब आपने जो व्याख्या की है, नई व्याख्या, वो पब्लिक को लगे कि यही नई व्याख्या उस व्यक्ति ने की है जिसका आप क्लिप दिखा रहे हो। तो ये पूरा एक गेम खेला जाता है और इस तरह से किसी भी व्यक्ति को आप बदनाम करने के लिए, डिफेम करने के लिए इस तरह की चीज़ें की जाती है। तो जो, जो आ, वो शिक्षक हैं, हम कह सकते हैं कि जो प्रोफेसर हैं डॉक्टर VIKAS DIVYAKIRTI, उन्होंने इस पर अपनी बातें भी रखी हैं और क्लियरली जो सबूत है वो सारा चीज़ दिखाए हैं। फिर भी ये देखने में आ रहा है कि बहुत सारे ऐसे जो दुबे चौबे छब्बे नब्बे तिरपन लोग हैं, वो जानबूझ के, या ब्राह्मणवादी जो लोग हैं, ये जानबूझ के अभी भी उनको टारगेट कर रहे हैं, इस चीज़ को दिखाने का प्रयास कर रहे हैं। तो मैं उनके बचाव में यहाँ नहीं आया हूँ, मैं यहाँ आपको उन संदर्भों को दिखाने आया हूँ कि क्या वास्तव में ऐसी चीज़ें लिखी हुई हैं, तो इसका दोषी कौन है। क्या कोई व्यक्ति अगर धर्म ग्रंथ पढ़ता है या पढ़कर बता देता है कि भाई उस किताब में यहाँ पे ये बात लिखी है, तो क्या वो गलत है क्या उसको ट्रोल करना चाहिए या फिर हमें इस बात पर सवाल उठाना चाहिए कि धर्म ग्रंथों में जिसने लिखा है, वो क्यों लिखा है? किस हक से लिखा है? उसको हमें ट- अ, ट्रोल करना चाहिए या उस पर सवाल खड़े करना चाहिए? तो ये कौन-सी धारा बह रही है फ़िलहाल में कि लोगों को समझ में नहीं आ रहा। अरे भाई, मैं कह रहा हूँ कि मान लेते हैं आपको किसी ने चिट्ठी लिख के दी, तो चिट्ठी लिख के आपको किसी ने भेज दी, तो डाकिया इसके लिए ज़िम्मेवार है या जो चिट्ठी लिख के भेजा है वो ज़िम्मेवार है? तय कीजिए। ये तो वो बात हो गई कि भाई जो डाकिया है वो लाके आपको डिलीवर कर गया, आप, आप डाकिया को ट्रोल करना शुरू कर दिया, तेरी हिम्मत कैसे हुई ये दे दिया, वो दे दिया। अरे भैया तो उसकी क्या गलती है, उसने तो सिर्फ डिलीवर किया है। असल जो गलती है वो तो जिसने आपको खत दिया, लिख के दिया, जिसकी इंटेंशन वो है, वो वो ज़िम्मेवार है ना। तो यहाँ पे यही बात है, ये जितनी भी धार्मिक किताबों में जो बातें लिखी गई है, इसका ज़िम्मेवार सिर्फ़ और सिर्फ़ वो लोग हैं जो उसमें लिखे हैं और जो उसको लगातार प्रचारित-प्रसारित आज तक करते आए हैं। जो उसके स्वयंभू ठेकेदार बने हुए, उसको लगातार प्रचार-प्रसार वो असली दोषी हैं। किसी भी माई के लाल में दम है कि जाकर शंकराचार्य से या इन जितने भी ठेकेदार हैं उनको पकड़ के ये सवाल खड़ा कर सके कि भाई तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई कि हमारे जो देवी-देवता हैं, हमारी सीता माता है, उनके बारे में ऐसी बातें तुम लोग किताब में लिख दिए हो। तो वो कहेगा भाई हम नहीं लिखे, हमारे पूर्वज लिखे हैं। वो तो यही कहेगा क्योंकि किताब में तो लिखी हुई है। तो जब लिखी हुई है तो आप फर्दर कहेंगे कि उसने लिखा, उसने तो गलती किया, तू फिर क्यों इस चीज़ को आगे बढ़ा रहा है? सवाल ये है ना। सवाल ये है कि अगर उसने लिख दिया तो इसको ये क्यों आगे बढ़ा रहा है? वो किस चीज़ की ठेकेदारी कर रहा है मंदिरों में बैठ के दिन-रात? उस पर किसी की हिम्मत नहीं होती है। तो यहाँ से साफ-साफ पता चलता है कि आप जब उस व्यक्ति को ट्रोल करने लग जाते हो जो एक डाकिये की तरह है, जो सिंपली किताब को पढ़ा और आपके सामने दिखा दिया कि भाई ये चीज़ें हैं और चूँकि ब- ब- बैंड तो है नहीं भारत में कि भाई धार्मिक ग्रंथ आपको पढ़ नहीं पढ़ना है। अभी शंकराचार्य का ज़माना तो है नहीं, जो अपने ब्रह्मसूत्र भाष्य में जिसके लिखा गया है कि उसके नाम से लिखा गया है कि शंकर खुद कह रहा है कि अगर कोई व्यक्ति वेद पढ़ लेता है तो भैया उसकी ना जीभ जीभ जो है पढ़ लेता है तो उसका जो है जीभ काट दो। अगर सुन लेता है तो कान में शीशा पिघला के डाल दो, लाख पिघला के डाल दो। मनुस्मृति में लिखा है कि तेल पिघला के डाल दो उसके कान में। अब ब्रह्मसूत्र गौतम धर्म सूत्र में भी लिखा है और ब्रह्मसूत्र में तो ये भी लिखा हुआ है कि अगर कोई शूद्र कंठस्थ कर लेता है वेद को तो उसको बीच में से चीर दो, चीर के दो फाड़ कर दो। जो आरोप औरंगज़ेब पे लगाया जाता था कि वो जो लोग नहीं स्वीकारते थे उनको आरे से चिरवा देता था, ये उस पर आरोप लगाए जाते हैं। वो चीज़ें जो हैं ब्रह्मसूत्र भाष्य में लिखी हैं कि बीच में से दो फाड़ कर दो, चीरा कर दो। अब कहीं ऐसा तो नहीं है कि इन्हीं लोगों ने औरंगज़ेब को सिखाया हो कि भैया सज़ा देने का ये तरीका है, क्योंकि ये लोग तो दावा करते हैं कि भई हमारा तो शंकराचार्य जो है उसी के गोत्र का अकबर था।
भविष्य पुराण में लिखा है इन्होंने कि शंकराचार्य जिस गोत्र का था उसी गोत्र का व्यक्ति जो है अगला जन्म लेके और किस किसमें आया तो अकबर बना। अब अकबर के ही वंश में औरंगजेब था, तो क्या पता जब शंकराचार्य ने ये बात लिखा हो कि दो फाड़ चीर फाड़ कर दो शीशा पिघला के, तो कहीं ऐसा तो नहीं है कि औरंगजेब से ये लोग यही काम करवाते हों। अब औरंगजेब ने किया कि नहीं किया, लेकिन इनके धर्म ग्रंथ में जरूर ये लिखा हुआ है। तो सवाल यहाँ पे ये आता है कि जब भी आप किसी रेशनल व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को ट्रोल करने पर उतरते हो, तो एक बार अपने गिरबान में देखो कि तुम्हारे धर्म ग्रंथ में जो लिखा है वो लिखा है कि नहीं लिखा है। अगर लिखा है तो इसका दोषी कौन हुआ? ये सारे ठेकेदार हुए और जिन्होंने लिखा है वो दोषी हैं। डाकिया कभी दोषी नहीं है, उसका तो काम है ना डिलीवर करना। अगर बैन लगा दो या फिर रामायण पे महाभारत में कि कोई भी व्यक्ति जो है रामायण नहीं पढ़ सकता है, महाभारत नहीं पढ़ सकता, उसके श्लोक का कहीं पे प्रयोग नहीं कर सकता, उसमें जो लिखी हुई बात है उस पर डिस्कशन नहीं कर सकता, नहीं बोल सकता, और उसको बैन किया जाता है, प्रतिबंध लगाया जाता है। जैसे प्रतिबंधित किताबें होती हैं, प्रतिबंध लगा दिया जाता है कि भाई ये किताब जो है यहाँ पे नहीं चलेगी, अगर आप इसको पढ़ते हुए या घर में रखते हुए पाए जाओगे तो आप पे जो है कार्यवाही की जा सकती है। या तो ऐसा कर दो, जितनी भी धार्मिक किताबें हैं ख़त्म करो, हटाओ इसको। फिर अगर रहेंगी तो लोग डिस्कशन करेंगे, चर्चा करेंगे, उसमें जो लिखी बातें हैं वो लोगों को दिखाएंगे ही दिखाएंगे। जिन लोगों ने ये अफवाह उड़ाई, इस पर मेरा तो मानना था कि पहले तो ये दिग्भ्रमित करने के लिए है, लेकिन काफ़ी लोगों ने कमेंट ऐसा किया कि भाई आप ये बताएं कि इस पर क्या वास्तव में ये सब लिखा भी हुआ है या कुछ वो किया जा रहा है, क्योंकि आप जानते हैं प्रचार तंत्र इनका बड़ा तगड़ा है। झूठ की खेती जो है वो इतना फैला देंगे कि कोई व्यक्ति आके अपना प्रमाण भी दे दे, सत्य भी बताए, तो उसकी रीच उतनी नहीं होगी जहां तक ये अंधविश्वास फैला चुके होंगे। तो इसीलिए मैंने सोचा कि भाई वास्तव में ये पॉइंट क्या है वो पब्लिक के सामने ले आना चाहिए। अब इनका आरोप क्या था कि वाल्मीकि रामायण में वो कहीं लिखा ही नहीं है। इन लोगों का जो आरोप है, जो धार्मिक या जो पॉलिटिकली या आईटी सेल वाले जो हैं, यही सब करते हैं। इनका काम ही क्या है, इनको हमेशा एक पेट भरने के लिए एक मुद्दा चाहिए या ऊपर से कुछ डंडा आता है कि बेटा ये चीज़ इंगेज करो, तो ये उस पर जो है कूद फान करना शुरू करते हैं। तो इन्होंने क्या फैलाया कि वाल्मीकि रामायण में है नहीं। ये बेचारे कभी किताब, धार्मिक किताब तो खोल कर पढ़ते नहीं है। ये तो सिर्फ एक किताब जानते हैं कि राम की बात हो रही है, सीता की बात हो रही है, तो रामायण उठाओ। इनको तो पता नहीं है कि रामायण की बात जो है पूरी की पूरी कहानी तो महाभारत में भी लिखी हुई है। उसमें तो पूरा का पूरा एक जो वन पर्व है उसमें रामोपाख्यान पर्व चलता है, उसमें तो पूरा का पूरा संक्षिप्त कर दिया गया है इसको।
इसी तरह से और भी बहुत जगह राम की कहानी आ जाती है, बाद में तुलसी ने लिख दिया, तुलसी भी उसमें अपना हाथ दे दिया, बहती गंगा में सबने हाथ धोया। भाई बंगाली रामायण आती है, फिर वहाँ आप देखें साउथ में कदम रामायण आती है, सबने उसमें अपने हाथ दिए हैं। इधर 20वीं सदी में तो पेरियार जी ने भी सच्ची रामायण लिख दी, तो रामायण तो सबने लिखे हैं अपनी अपनी तरह से। लेकिन जो मान्य है, जब 17वीं सदी का तुलसी का जो रामायण है, जिसको रामचरितमानस कहा जाता है, उसको लोग घर घर में रख रहे हैं। अब ये बताइए 17वीं सदी का व्यक्ति जो है वो अपने, और उससे पुरानी दो किताबें हैं, एक तो रामायण वाल्मीकि रामायण, और एक हो गया, ये कहा जाता है कि वाल्मीकि रामायण तुलसी रामायण से पुरानी है, पुरानी है, लेकिन लोग ये सोचते हैं कि वाल्मीकि रामायण थी उसी में से देख के कहीं इन्होंने लिख दिया होगा, थोड़ा मोड़ा चेंज कर दिया होगा। लेकिन भाई उसने कॉपी पेस्ट नहीं किया, उसने अपना अलग लिखा, इसका मतलब कि वो कहानी नहीं थी। वाल्मीकि रामायण को उस समय भी, तुलसी के समय में भी वो पुस्तक इतिहास की पुस्तक या वही चीज़ सही है नहीं मानी जाती थी, उसको एक कथा कहानी की किताब समझी जाती थी। ये बात समझिएगा दोस्तों। आज भी जब कोई फिल्म बनता है, जैसे स्पाइडरमैन फिल्म बनती है, तो फिल्म बनने के बाद से क्या किया जाता है, उसके कई पार्ट आते हैं, फिर एक दूसरा डायरेक्टर आएगा, उसी कहानी को थोड़ा चेंज वेंज करके फिर नए पार्ट बना देगा। अगर ऐतिहासिक होगा तो आप उसको नहीं बदल सकते हो। जैसे बाबा साहब अंबेडकर की बायोग्राफी है, अगर उसको कोई भी व्यक्ति बनाएगा तो आपको जितनी भी बातें उनके आती है वो तो दिखाना ही दिखाना पड़ेगा, आप चेंज नहीं कर सकते हो उसमें, उसमें नहीं चेंज कर सकते, फिर आपकी बायोग्राफी गलत हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे अगर कोई फिक्शनल कैरेक्टर है, फिक्शनल चरित्र है, तो उसको आप अलग-अलग अंदाज में परोस सकते हो। जैसे एवेंजर हो गया, जैसे स्पाइडरमैन हो गया, बैटमैन हो गया, और भी जितने सुपर हीरोज की मूवी है, सबको अलग-अलग फ्लेवर में बनाया जा सकता है, बार-बार बनाया जा सकता है, अलग डायरेक्टर आकर फिर से चेंज करके बना सकता है। तो बस ये कहानी थी, क्योंकि वो कथा कहानी मानी जाती थी, कोई भी चेंज कर सकता था, ये चीज़ें थी। तो यहाँ पे हुआ क्या कि इन बच्चों ने पढ़ा तो नहीं वाल्मीकि रामायण, और जब नहीं पढ़ा तो इन्होंने क्या किया, उसमें उठा कर देखा, देखा कि अरे यार इसमें तो कुत्ते से चाटने वाली बात कहीं दिख नहीं रही है, इसमें तो ये तो जरूर कह रहा है राम कि भाई हम तुमको घर से निकाल देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे, और कहता है कि भाई तुम बंदर से शादी कर लो, बानरों से शादी कर लो, राक्षस से, विभीषण से शादी कर लो, मेरे भाइयों के से कर लो, उनके साथ चली जाओ, उनके साथ रह लो, सब काम कह रहा है, लेकिन कुत्ता से चाटने वाली बात नहीं लिखी है। अब लगे बेचारे ये ट्रोल करने। अब इनको पता ही नहीं है कि जितनी किताबें हैं महाभारत, रामायण, महाभारत, बहुत जगह ये सारी बातें आती हैं। और ये लोग जब सीरियल अपना बनाते हैं, रामानंद सागर पे तक किसी ने नहीं वो किया, ट्रोल नहीं किया रामानंद सागर को जब वो बनाए थे तब। उन्होंने तो सारा का सारा सब चीज किताब बना के, सारे किताबों को मिला जुला कर, अलग अलग कहानियों को मिला जुला कर बनाया था।
सिर्फ़ वाल्मीकि रामायण से थोड़े बनाया था, वाल्मीकि रामायण से बना दीजिए वो फ़िल्म ही फ्लॉप कर जाएगी। सारे जितने भी रामायण है सबसे मिलाना पड़ता है। अभी ये जो त्रिपाठी है एक, जो राम सेतु पर डिस्कवरी चला रहा है, फर्जीवाड़ा गुप अ, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी चला रहा है, उसने क्या किया? उसने क्या वाल्मीकि रामायण से आपको परोस दिया डॉक्यूमेंट्री? नहीं, उसने भी सब पूरा सहारा लिया है, हर चीज़ को मिल-जुल के कुछ भी कपोड़े जा रहा है उस।